नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जब हम अपने यूट्यूब चैनल में Subscription को ऑन करते हैं तो उससे जिस जिसको भी हमने सब्सक्राइब किया होता है उसको कोई नहीं देख पाता है, और जब हम अपने यूट्यूब चैनल में Subscription को ऑफ रखते हैं तो जिस जिसको भी हमने सब्सक्राइब किया है उसे कोई भी देख सकता है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा किस किस को Subscription को ऑन रखना चाहिए या किस किस को Subscription Subscription को ऑफ रखना चाहिए। दोस्तों, यह बताने से पहले मैं आपको यूट्यूब चैनल पर Subscription को ऑन और ऑफ करने का तरीका बता देता हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं।
यूट्यूब को ओपन करेंगे, ऊपर की ओर आपके चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उसमें क्लिक करेंगे, your channel में क्लिक करेंगे, एडिट चैनल में क्लिक करेंगे। ये देखिए प्राइवेसी लिखा हुआ है एक जगह पे, उसके नीचे लिखा हुआ है keep all my subscription private. अगर इसको ऑन रखेंगे, ये देखिए अभी ऑन है, अगर ये ऑन रहेगा तो आपने जिस जिसको भी सब्सक्राइब किया है उसको कोई नहीं देख पाएगा। अगर आप इसे ऑफ़ कर देते हैं तो आपने जिस जिसको भी सब्सक्राइब किया हुआ है वो आपके चैनल में जब आएगा तो वो देख सकता है। इसको ऑफ़ रखने का ये फ़ायदा होगा कि जिस जिसको भी आपने सब्सक्राइब किया हुआ है, जब उनके वीडियो पर आप कमेंट करोगे, जैसे ही वो आपके लोगों में क्लिक करेगा, व्यू चैनल के ऊपर Subscription list देखेगा, उसमें अगर अपना नाम देखेगा हुए तो वो आपको ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। आपके सब्सक्राइबर बढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं इससे। और ऐसे यूट्यूबर जिनका चैनल मोनेटाइज हो चुका है, जिनके चैनल पर हज़ारों में व्यूज़ आते हैं, हज़ारों में कमेंट्स आते हैं, ऐसे यूट्यूबर अपने सब्सक्रिप्शंस प्राइवेट को ऑन कर कर रखें ताकि किसी को यह पता ना चले कि उन्होंने किस किस को सब्सक्राइब किया है, क्योंकि उनके लिए ऐसे हज़ारों, जैसे हज़ारों कमेंट आए उनके वीडियो पर, हज़ारों लोगों को उनको देखना एक आदमी के लिए इतना आसान काम नहीं है ये चीज़। इसलिए उनके लिए यही सही है कि इसको ऑन करके रखें और अच्छे से अच्छा वीडियो बनाने की कोशिश करें ताकि उनके दर्शक उससे जुड़े रहें, उनके दर्शकों को उनके वीडियो को देखकर फ़ायदा हो, ऐसे वीडियो बनाएं, यही सही तरीका है।
दोस्तों, अब बात करते हैं Subscription को यूट्यूब चैनल पर ऑन रखना चाहिए या ऑफ रखना चाहिए। दोस्तों, एक साफ़ सुथरे भाषा में मैं आप आपको साफ साफ तरीके से एक चीज़ बता देता हूँ। जो नए यूट्यूबर हैं, जिनका भी चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है, एक बात मैं अच्छे से जानता हूँ कि ज़्यादातर लोग एक दूसरे के चैनलों को देखते हैं और सब्सक्राइब करते हैं। तो ऐसे लोगों से मैं ये कहना चाहूँगा कि आप अपने यूट्यूब चैनल में Subscription को ऑफ़ रखें। उससे क्या होगा कि आपने जिस जिसको भी सब्सक्राइब किया है, सामने वाला बंदा भी देखेगा उसे, तो उससे उसका विश्वास बढ़ेगा कि यार आपने उसको सब्सक्राइब किया है तो वो आपको सब्सक्राइब कर लेगा, आपके वीडियो वॉच करेगा, क्योंकि आप भी आपकी आप भी उसके वीडियो वॉच करते हैं और उसके वीडियो को वॉच करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है आपने उनके। और ये तो रही बात उनकी जिनका भी चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है, जिनके भी बहुत कम सब्सक्राइबर हैं, तो उनके लिए ये निर्णय सही रहेगा। और अब मैं बात करता हूँ जो पुराने चैनल हैं, बड़े चैनल हैं, और उनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा कि वो अपने Subscription को यूट्यूब में ऑन रखें, ताकि उन्होंने किस किस को सब्सक्राइब किया है ये कोई ना देख सके। ऐसा इसलिए क्योंकि वो बड़े चैनल होते हैं, उनका सभी को देखना ये कोई आसान काम नहीं है। जैसे उनके वीडियो के नीचे, किसी के वीडियो के नीचे अगर एक हज़ार कमेंट आ रहे हैं, दो हज़ार कमेंट आ रहे हैं, तो उसके लिए इतनी आसान बात नहीं है कि इतने लोगों को वो वॉच कर सकें। हालांकि बहुत से लोगों को वॉच करते हैं, जितना टाइम होता है, जिस हिसाब से उनका टाइम मैनेजमेंट बनता है, वो अपना वॉच भी करते हैं और उसी हिसाब से वीडियो भी बनाते हैं। और जो नए चैनल हैं, जो नए चैनल हैं जिन्होंने अभी बहुत लोगों को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, जिनका भी चैनल मोनेटाइज नहीं है, उनसे मैं यही कहना चाहूँगा कि आप अपने यूट्यूब चैनल में Subscription को ऑफ़ रखें, जिससे कि आपने अपने यूट्यूब चैनल में जिस जिसको भी सब्सक्राइब किया हुआ है वो सभी लोग देख सकें और आपको भी सब्सक्राइब कर सकें और आपके वीडियो भी वॉच कर सकें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल में मैं ऐसे ही टेक्नोलॉजी से जुड़ी जानकारियाँ शेयर करता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।